नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। देश में इन दिनों एक ही मुद्दा चर्चाओं में बना हुआ है और वो है नागरिकता कानून। इस कानून के खिलाफ देश भर के कई हिस्सों में प्रदर्शन जारी है। दिल्ली के Jamia Milia Islamia से शुरू हुआ बवाल देश के अलग-अलग राज्यों तक पहुंच गया है। एक तरफ जहां नागरिकता कानून के विरोध में देश भर में प्रदर्शन चल रहे हैं और Jamia-AMU के छात्रों पर पुलिस ने कार्रवाई की है, तो वहीं देश के इस गर्माते मामले पर कई लोगों ने चुप्पी भी साध रखी है, जिनमें शाहरुख, आमिर और सलमान जैसे कई स्टार्स का नाम शामिल है। इन स्टार्स की चुप्पी पर भी लोगों ने काफी बवाल किया था, जिसके बाद सोशल मीडिया पर hashtag shame on Bollywood trend करने लगा। इसी बीच विवादित बयान देने वाले Ajaz Khan ने साल 1947 की याद दिलाते हुए देश में चल रहे हालात पर बयान दिया। अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा, 1947 में Jama Masjid की इन सीढ़ियों पर ही Maulana Azad ने मुसलमानों से कहा था, आओ अहद यानी कसम करो कि ये मुल्क हमारा है, हम इसी के लिए हैं और इसकी तकदीर के बुनियादी फैसले हमारी आवाज के बगैर अधूरे ही रहेंगे। अफसोस कि अब वजूद की लड़ाई लड़नी पड़ रही है। बता दें कि Ajaz Khan ने अपने इस ट्वीट के साथ नागरिकता कानून के विरोध में Jama Masjid की एक फोटो भी शेयर की। इस फोटो में Jama Masjid की सीढ़ियों पर भारी संख्या में लोग NRC और CAA का विरोध करते दिखाई दे रहे हैं। शेयर की गई ये तस्वीर तो वायरल हो ही रही है, साथ ही उनके इस ट्वीट पर भी लोग जमकर अपने रिएक्शंस दे रहे हैं। बता दें कि Ajaz Khan के साथ-साथ पुलकित सम्राट, ऋचा चड्ढा, स्वरा भास्कर, हुमा कुरैशी जैसे स्टार्स ने भी नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की थी। अब आइए आपको बताते हैं कि जिन Maulana Azad का Ajaz Khan ने अपने बयान में जिक्र किया है वो है कौन। बता दें कि मौलाना अबुल कलाम आजाद का जन्म 11 नवंबर 1888 में मक्का में हुआ था और वो देश के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में जाने जाते थे। वैसे नागरिकता कानून को लेकर Ajaz Khan के अलावा Jama Masjid के शाही इमाम Syed Ahmed Bukhari ने भी अपनी राय रखते हुए कहा था कि विरोध करना भारत के लोगों का लोकतांत्रिक अधिकार है, कोई भी हमें ऐसा करने से नहीं रोक सकता।
साथियों, आज झारखंड की इस धरती से, इन वीर पुत्रों की धरती से देश के लिए मर मिटने वाले इन शहीदों की धरती से मैं फिर एक बार पूरे देश को, देश के प्रत्येक नागरिक को, चाहे हिंदू हो मुसलमान हो, हर किसी को फिर से कहना चाहता हूं कि इस कानून से किसी भी भारतीय नागरिक की नागरिकता पर कोई असर नहीं होगा।
हमने जो कानून बनाया है ये तो हमारे पड़ोस के तीन देशों में, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तीन देशों में धार्मिक अत्याचार की वजह से भारत आने वाले लोगों के लिए हमने कानून बनाया है। ये उन लोगों के लिए बनाया गया है जो बरसों से बहुत ही दयनीय स्थिति में है, जिनके पास वापसी का कोई रास्ता ही नहीं है। मैं पूछना चाहता हूं कि आखिर इसमें भारतीय मुसलमानों या किसी भी भारतीय नागरिक के अधिकारों का हनन कहां होता है? क्यों झूठ बोल रहे हो? क्यों झूठ फैला रहे हो? क्यों देश को बर्बाद करने में तुले हुए हो? साथियों, नागरिकता संशोधन कानून न किसी भारतीय का अधिकार छीनता है, न ही उसे किसी तरह का नुकसान पहुंचाता है। लेकिन फिर भी कांग्रेस और उसके साथी इस मुद्दे पर मुसलमानों को भड़काने का, डराने का, भयभीत करने का प्रयास करके अपनी राजनीतिक खिचड़ी पकाना चाहते हैं। भाई और बहनों, कांग्रेस की बांटो और राज करो, इसी नीति की वजह से देश का एक बार बंटवारा हो चुका है। मां भारती के टुकड़े पहले हो चुके हैं। यही कांग्रेस है जिसने अवैध तरीके से लाखों घुसपैठियों को भारत में घुसने दिया, यहां उनको वोट बैंक के नाते इस्तेमाल किया। घुसपैठियों के कारण जो समस्याएं पैदा हुई है उसके लिए भी कांग्रेस और उसके साथी दल जो इतने सालों तक सत्ता भोगते रहे, वे ही जिम्मेदार है। साथियों, ये हमारा बरहेट में राम जानकी विराजमान है।
और भगवान राम जी ने चौदह साल वनवास में आदिवासियों के बीच में अपनी जिंदगी गुजारी थी। और इसलिए यहां भव्य श्रद्धा केंद्र राम जी का मंदिर है। अब आप मुझे बताइए, अयोध्या में राम जन्मभूमि का मामला इतने सालों से लटक रहा, इतने सालों से लटकता रहा, इसका समाधान होना चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था? ये मसला शांति से सुलझना चाहिए था कि नहीं चाहिए था? सत्य के मार्ग पर सबको चलना चाहिए था कि नहीं चलना चाहिए था? लेकिन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वो वही काम करते थे जिसमें उनकी राजनीति की रोटियां सेकते रहे। इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसका हल कांग्रेस और उसके साथी कभी नहीं चाहते थे। लटकाना भटकाना, इसी में उनकी राजनीति की खिचड़ी पकती थी। वो राजनीति करते रहे, सबको डराते रहे और देश अयोध्या में राम मंदिर का इंतजार करता रहा। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम राष्ट्र नीति पर चले और अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर के निर्माण का रास्ता आज साफ हो गया। भाइयों बहनों, कहीं कोई तनाव हुआ क्या? कहीं कोई तनाव हुआ क्या? कोई दंगा हुआ क्या? मारपीट हुई क्या? शांति से हुआ कि नहीं हुआ? देश में सब काम शांति से होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? अब मोदी शांति से सब करने के लिए कोशिश कर रहा है तो उनके पेट में चूहे दौड़ रहे हैं।
भाई और बहनों, आर्टिकल 370 को लेकर भी इन्होंने यही डर दिखाया, अगर 370 को हाथ लगाए गए तो करंट लग जाएगा, करंट, बवाल हो जाएगा, देश का टुकड़ा हो जाएगा। यही बोलते थे ना, यही डर दिखाते थे ना। उन्होंने जम्मू कश्मीर में अलगाव को बढ़ने दिया, आतंकवाद बढ़ने दिया, वहां से पंडितों को निकाले गए, ये देखते रह गए, लेकिन निर्णय नहीं किया, फैसला नहीं लिया। आपने जब इस सेवक को फिर आदेश दिया तो आर्टिकल 370 भी निकाल गया और शांतिपूर्ण तरीके से आज कश्मीर आगे बढ़ने लग गया।